इस फिल्म का नाम है डेंपियर, सबसी पहली मैं इसका मतलब बता देती। अब जैसी विंपएर्स होते हैं, इनसानों का खोन पीने वाले, उनको माणनी वालों को डेंपियर कहते हैं। ये विंपर्स की दुश्मन होते हैं। इसलिए उनका शिकाल करते हैं। फिल्म की शुरुआत होती है काफी विरान जुका को दिखाने सी, जिसमें एक औरत की तबित खराब हो रही थी, क्यूंकि उसका बच्चर पैदा होना था, वो यहां रोरोकर अपने हिस्बंड का नाम फुका रही होती है, जिसके बाद में औरत का हिस्बंड दिखाया गया, जो गोड़ी पर सवार होकर तीजी सी जिंगल में बाग रहा था, क्यूंकि वो इस तरफ अपने घर ही आ रहा था, वो लॉर्ड ओफ दा नाइट था, जिसे एक फाइटर वारियर योदा भी कहती हैं, जो लेड़नी में काफी माहिर होती हैं, उनके पास ताप्ती में होती हैं, अब उसकी वाइफ के साथ तीन औरती और भी थी, जो नहीं चाती थी, कि लॉर्ड ओफ दा नाइट यहां अपनी वाइफ की पास आए, उनमें से एक कुछ जैसी एसास हुआ, कि वो घर की करीब है, पॉरन बोलुटी कि वो आ रहा है, यह कहती ही, वो जादो करने लगी, उसका जादो पूरा होती ही, घर की चारोदर्व नीली रगी रोशनी उटना शुरू हो जाती है, और वहाँ एक कवर बन जाता है, जिससे वो अंदर नहीं आ पाएगा, लेकिन तबी बाहिर, लॉर्ड ओफ दा नाइट पहुंच गया, जिस बीची बच्चा पैदा हो जाता है, लेकिन बदकिसमिती से, उसकी मा की मौत हो जाती है, तब उनमें से एक औरा बच्ची को हाथ में उठा लेती है, इस वज़ए से लॉर्ड ओफ दा नाइट को घुसा आ गया, वो जोर से चिलाता है, अपनी ताकत को इसकामाल करनी लगा, उसके अंदर से भी लाल रगी खतरनाक रोशनी निकलनी लगी से, अब लॉर्ड ओफ दा नाइट अपनी ताकत से और्टों पर हमला करनी लगा, पर वो दुबारा से कवर बना कर अपनी जान पच्चा लेती है, अब लॉर्ड ओफ दा नाइट तीनों से कहता है, कि मेरा बच्चा मेरे हवाले कर दो, वो जवाब देती है कि अभी नहीं दे सकती, इसके जवान होने तर्ट हम इसे अपने पास रखेंगे, जब तक ही अपने फैसली लेने की लाइक नहीं हो जाता, अब भी बच्चा क्योंकि लॉर्ड ओफ दा नाइट का बेटा था, जैसे ही जगा कोई कबरे सानो, क्योंकि हर जगा लाशे ही लाशे विक्री पड़ी थी, और तो और उनको बहुत बुरी तरह बेरहमी सी मारा गया था, तो सारे सिपाही अपने काम पर लग जाती है, यनि इन्वेस्टिगेशन करने में, ये वहाँ से एक बिल्डिंग में आये, पर वहाँ भी लाशों के डेरे लगे हुई थी, तब ये चानक पीछे से एक बुरा आदमी आकर खड़ा हो जाता है, जिस पर एकदम ये सारे गन पॉइंट कर दीती है, लेकिन बुरा आदमी तो बहुत ज़दर डरह हुआ था, वो कहता है कि यहाँ पर एक शेतान आया था, इनि वंपायर, और उसने ही इन सब को बुरी तरह मार दिया, उसने इन सब को गाजिल मुली समझ कर कार डाला, इसलिए अब तुम्हें यहाँ डेमपियर को बुलाना होगा, क्योंकि वो ही उन शेतानों वंपायर्स को खतम कर सकता है, पर उन में इसे एक सिपाही बोड़े आदमी को शूट कर देता है, जिससे वो मारा गया, सिपाही कहता है, कि इसका मुब बंद करना जुरूरी था, यह कुछ ज्यादा ही बोल रहा है, अब हम दो दोस्तों को गाड़ी में कहीं पर जाता हुआ देखते हैं, एक दोस्तों ड्राइवर्ट था, जिबकि दूसरा कुद को डेमपियर कहा गरता था, और यही कहानी का में करेक्टर है, वो बहुत शराब पिया करता था, एक शराबी था, यह दोनों अब एक गाउं में पोँच रहे, ज़न ड्राइवर्ट दोस्तों सबको लेक्चुर दिने लगा, लेकिन डेमपियर तो साइड में खड़ा होकर एक बात एक शराब की बोतल खतम करे रहा था, दरहसल यह लोगों को छोट मूट डेमपियर का कहेकर उन्हें पागल बना रहे थे, उनसे पैसे बटोरने के लिए, हकिकत में वो लड़का कोई डेमपियर नहीं था, यह लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे थे, अब डेमपियर एक दिर्वाजे के बात जाकर अजीब गुरी उल्टे सिधे एक्शन करने लगता है, पर उन्हें बड़े एकिन से कहने लगा, कि वो वेमपायर मट चुका है, आप लोगों को अपसे कोई खत्रा नहीं, निकाल कर एक काप गला कार दीती है, उसकी आवाज सुनकर बाकी सिपाही भी बाहिर आ गए, और वेमपायर लड़की पर शूट करनी लगती है, उसके साथ दूसरा वेमपायर भी था, जो दोनों बहुत खतरनाब थी, हलांकि सिपाही इतने सारे रहे, इन पर गोलियों की बारिश की जा रही थी, लेकिन सिर्फ ये दो वेमपायर सी, किसी के भी काबो आए नहीं रहे थी, और चार-पांच सिपाहियों को मार गिराती है, उनका खून पीचाती है, अब जब वो गई, तो हेड अपने कमांडर को कहता है, कि इन वेमपायर्स का खात्मा करने के लिए, हमें डेमपियर को बुलाना होगा, मैं एक डेमपियर को जानता भी हूँ, ये सुन कमांडर कहता है, तुम क्या पागल हो गई हो, कैसी फजोल बगवास कर रहे हो, कोई डेमपियर शेमपियर नहीं होता, कि इन वेमपियर को बुला ही लो, मैं उसे अच्छे से जानता हूँ, जिस पर कमांडर मान गया, इसलिए कुछ सिपाहियों को उस निटली डेमपियर की पास देशता है, उस शिराबी की पास, जो इस लाएक लिड़की की लाश को दर्फन कह रहे थी, सिपाही यहां आकर डेमपियर और उसकी दोस्त को पकर लेती है, और ले आती है कमांडर की पास, कमांडर डेमपियर से कहता है कि मैं तु नहीं जानता कि तुम कोन हो, पर इतना बता दू कि वेमपियर कैसे मरते हैं, ये सुन डेमपियर फोरन बोला, और ये पागल कैसी बात ही करे हो ये वंपायर्स लगेरा कुछ नहीं होती मैं तो बस ऐसी मनघड़त बात बनाकर लोगों को पागल बनाता हूँ उनसे पैसे लेने के लिए जिस पर हेड कहते है नई सर ये चुपा रहा है ये डेंपियर ही है वंपायर्स का शिकार करने वाला इसका सबूत ये है कि मैं इसे कुप से जानता हूँ पर इसकी उम्री नहीं बढ़ती ये हमेशा से जवान है जिस पर कमांडर कहते है ठीक है ये चीज़ आज राच चेक कर लेती है और अब वो डेंपियर कोई कुड़सी पर बाहर बिठा देती है आज राध पैरा देने ये लिए इस सोच के साथ कि अगर वंपायर ने आकर इसे मार दिया तो ये आम इंसान होगा लेकिन अगर इसने वंपायर को मार दिया तो फिर ये सच में होगा डेंपियर और फिर राध बाहर बैठ कर भी डेंपियर कोप शराप पीने में मस्त होता है तब ये चानक उसे बिलने की अंदर से आवास सुनाई दी गई ये जब जैक करने अंदर गया तो वहाँ वह वेंपायर लिड़की थी जो उसे अपनी बातों में उल्चा कर गलें से लग जाती है और अब अपने बड़े-बड़े दात निकाल कर जैसे उसका खून पीने लगी तो उसे तक लेफ होने लगती है इससे लिए वो डेंपियर को दोर फैंग दीती है वो उस पर हमला करने लगती है लेकिन वो था डेंपियर उसका कुण जैसे वेंपियर को लगता है वो जलने लगी जल कर राख बन जाती है और ऐसी सब की मोथ हो जाती है अब हम वेंपियर की राजा को देखती है जिसका नाम गौर का था उसके पास भी ताक्ती थी जिनकी मदद से उसने सबी वेंपियर का दिमाग अपने कंट्रोल में किया हुआ था वो सबी वेंपियर से कहता है कि तुम उस अपियर से लड़ ही ने पाए इसलिए वापिस आजाओ जिब की वेंपियर लिड़की को कहता है अगली सुबा कमांडर अपने साथियों के साथ बाहिर आया ये देखने की आखर कल रात क्या हुआ होगा उस सियां विंपायर्स की जिदी होई लाशी मिलती है इसलिए वो सिदा डैंपियर की पास गया पुछता है कि आखर तुमने इन सब को कैसे मारा विंपायर जवाब देता है कि इन सब की एक विंपायर साथी अंदर भी मौझूद है जो मेरी दोस्त बन जुगी है इसलिए अब कमांडर अपनी टीम के साथ बिल्टें की अंदर जाने के लिए निकल पड़ता है उसकी टीम काफी डरी हुई थी कमांडर को कहती है कि हम इन अंदर नहीं जाना चाहिए चलो वापस चलती है इन विंपायर शेटानों से कौन लड़े पर कमांडर उनकी एक नी सुनता पिल्टें के अंदर चला जाता है पर यहाँ उसकी टीम के दारे पर उतराती है वंपार लिड़की को देकर वो बहुत डर गई अपनी कमांडर को कहते हैं तुम्हें यहां आने का वो शोक था ना इसलिए अब तुम यही इस वंपार के साथ रहोगी तुम्हारे साथ डैंपियर और उसका दोस्त भी होगा हम यहां से जा रहे हैं जो कहकर उन्हों ने इन लोगों को यहां पर बं कर दिया और यहां से जानी लग तेमपियर अपने ड्राइवर साथी को कहता है कि देखो यहां पर बहुत खत्रा है इसलिए तुम भी उन सिपाहियों के साथ चरे जाओ पर उसकी दोस्त नी साफ साफ मने कर दिया यह कहकर कि मैं तुम्हारे साथ यही रहूँगा लेकिन डेमपियर ने जैसे तैसे उसी मनाकर सिपाहियों की साथ बेजी दिया जिसके बार डेमपियर उस लड़की से बात करनी लगा जो अपना नाम अनेग्जा बताती है और कहती है कि मैं गौलका के लिए काम करती है वो मेरे दिमाब को भी कंट्रोल कर सकता है पर मैं उससे बिल्कुल खुश नहीं उसके साथ काम करना नहीं चाहती है बलकि उसकी जान लेना चाहती हूँ क्योंकि वो मुसे गलत काम करवाता है जो मैं नई करना चाहती। डेमपियर उसे पूछता है कि तुम मेरे बाले में क्या जानती हूं जिस पर वो कहती है कि तुम लॉड ओफ दा नाइट की बेटी हो। लॉड ओफ दा नाइट जिससे भी शादी करता है उससे तुम जैसे लोग डेंपियर पैदा होते हैं जिससे यहां हम समझगे कि शुरवात में जो डेंपियर बच्चा पैदा हुआ था वो और कोई नहीं बलके यही था आगे वो कहती है कि तुम डेंपियर भी Lord of the Night की तरह बहुत कतरनाग होते हो जिने मारना बहुत मिश्किल है और तुम्हारे जान लेने के लिए सारे वंपियर तुम्हारे पीछे पड़ी होते हैं गौर का भी बिल्कुल ऐसा ही है यही चाता है वो भी तुम्हें मारने के लिए तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ है वो जान चुका है कि तुम यहां हूँ तो अब तुम्हें मारने के लिए वो कुछ भी कर गुजरेगा उदर कमांडर की टीम जिंगल की रास्ते से आगे बढ़ रही थी अचानक एक सिपाही को उल्टे लग जाती है वो जब रुके तो किसी की होने का ऐसास हुआ और अब जैसे उन्होंने देखा वहां खड़ा था गौर का जो एकदम से उन पर हमला कर दीता है कुछ सिपाहीं को इशारे से ही वो जला कर उड़ा दीता है जबकि कुछ को कैद करकी अपनी साथ ले गया था उदर टेमपिर की भी तब्यत खराब होने लगती है क्योंकि उसे एसास हो गया था कि गौर का मेरी आस पास ही है साथ ही उसे ये भी पता चल गया था कि गौर का मेरी दोस्त और बाकी सिपाहियों को कैद करकी अपनी साथ ले गया है टेमपिर उन से कहता है कि मुझे कैसे भी करकी अपनी दोस्त को बचाना है ये सुन अलेक्सा कहती है कि मैं जानती हो गौर का उन्हें कहां लेकर गया होगा इसलिए अब ये लोग वाँ जाने के लिए तयारे करने लगते हैं अलेक्सा अपने पूरे जिस्म और चीरे को अच्छे से कवर्ट कर लेती है क्योंकि वेंपायर होने की वजह से अगर सुरज की रोशनी उस पर पड़ी वो जल जाए जिसके बाद वो तीनों इन्हें डेंपियर कमांडर और अलेक्सा गाड़ी में बैठकर अपना सफर शुरू कर दीती है सफर करती करती क्योंकि इन्हें काफी देर हो गई थी तो एक जिगार रुकर ये लोग अराम करने लिखती है तेमपियर और कमांडर जब अकेली थी तो कमांडर उसे कहता है कि ये लड़की वेंपायर है इसलिए मुझे तो इस पर ही कीनी ने तो मैं तुम्ही दस बार मार चकी होती समझे इसलिए अराम से रहो टेमपियर साइड में जाकर अपने जखमों को देखनी लगता है जो अपने आप ही भरने लगती है ये देख उसके पास अधग साई बताती हैं कि ये देखर तुम्हें अजीब लग रहोगा है ना लेकिन अपसी तुम्हारे साथ ये होने वाला है हमेशा चोड लगने पर तुम्हारे जखम ऐसी खुद बाखुद बर जाया करेंगी उदर गौर्का ने कमांडर की सबी सिपाहियों को अपने पास कैद कर लिया था जंजीरों से बान कर गौर्का का साथी वागुद सिपाहियों को पकड़ की लाता है जिन्हें गौर्का अपना खुद निकाल कर पिला देता है यह कहते हुई कि आज से तुम भी मेरी सर्वेट बन चुकी हो यानि उसने इनको भी विम्पायर बना दिया था यहां वो से अपनी ताकत दिखाती है गल इसी पकड़कर दिवार के साथ लगाकर ऊपर कर देती है फिर कहने लगी कि मैंने तुम्हें पहली भी कहा मैं अगर तुम्हें मारना चाहती तो दस नहीं 70 बार मार चुकी होती आई समझ इसलिए अब ज्यादा बनने की जरूरत नही अराम से रहो यह देख डेंपर दोनों से कहते हैं अचा बस करो लड़ाई खतम करो हमें अपना सफर फिर से शुरू करना है यह लोग आगी बड़ी जल्दी और शेहर में पहुन जाते हैं इस शेहर में भी तबाही मची होई थी साथी हर कोई वंपायर से भी डरा हुआ था जल्दी गौरका की आदमी इनकी सामने आ गई जो और कोई नहीं बलकि कमांडर की सिपाही थी लेकिन अब सारे की सारे वंपायर से बच चुके थी इसलिए अगौरका की साथी थी वो आगी बड़े इन पर हमला करने के लिए कमांडर ने एक गोली चिला कर जैसी वंपायर क साफी खुश हो गया कहता है देखा मेरे कोंडी गोलिया काम कर गई ना जिसके साथ ही उसकी टांग पर भी गोली लग गई वो देखते है कि ये गोली अलेक्जा ने चिलाई है जो अब उनकी तरफ गन करके बढ़ने लगी ये देखते हैं कि उसकी आंके बिलकुल काली पड चुकी हैं वो दुखी होते हुए उनसे कहते हैं कि ये मैं अलेक्जा नहीं हो बलकि मेरी दिमाग को गौर का कंट्रोल करके मुझसे ये सब करवा रहा हैं टेम पिर उसकी गन पकड़के कहते हैं कि तुम उसकी गुलान नहीं हो और उसकी कंट्रोल से बाहर आ सकते हो उसका ये कहना ही था कि तभी अलेक्सा ठीक हो गई, कुछ दिर की बाद वो छट पर गई, ताकि कोद कर अपनी जान दे दे, लेकिन तभी उसे एक लड़की के चिलाने की आवाज आई, जो मदद के लिए पुकारे, ये जब वाँ चेक तेने गई, तो दो वेंपायर्स ने लड़क पर हमला कर दिया था, इसलिए अलेक्सा उन से लड़ने लगती है, वो अपनी नाकुनों से उनका गला काट कर फैंकी मारती है, जिससे दोने वेंपायर्स मारे जाती है, तब यहां गौरका भी आगया, वो अलेक्सा को कहता है, कि तुम मेरी साथ गदारे क्यों कर रही हो, जिस पर वो कहती है, मेर तुम्हारे गुलाम बन की नहीं रह सकती, तुम्हारी कट पुतली तो बिल्कुल नहीं बन सकती, जिससे तुम जो चाहे करवा सकती हो, जिस पर गौरका को गुस्सा आ गया, वो अलेक्सा को मारनी लगा, उसके गली से उठाकर दोर फैंकी मारता है फिर उसी भी कैद करकी अपनी साथ ले गया, टेमपियर और कमांडर फिर से अपना सफर शुरू करती हैं, टेमपियर के टांग पर जहां गोली लगी थी, उसका जखम बिल्कुल ठीक हो गया था, और अब यह उस जगा पर पहुन जाती है, जहां पर गौरका था, दोनों अ कमांडर की आँके खुली, वो खुत को जंजीर से लटका हुआ पाता है, जिसके सामने अलेक्जा भी लटकी हुई, तब यहां कमांडर का साथ ही आ जाता है, जो अब वंपायर बन चुका था, वो अलेक्सा को तकलीफ दिनी लगा, आग के गोले से उसको जिलानी लगता है वो बिचारे तरप्तनी लगी, यह थी कमांडर को खुसा आ गया, वो अपनी साथी को कहता है, कि मैं तुमें छोड़ोंगा नहीं, छोड़ दो उसे, इधर मेरे साथा कर निप्टो, जिस पर वो वंपायर कमांडर की पास चला जाता है, यह जब बातें कह रहे थी, तो इस अलेक्जा को मुका मिल गया था, वो अपने जंजीर को खीचनी लगती है, ताकि यह तोट जाए, पर इस बीच वंपायर ने अपने बड़े-बड़े नाकुल कमांडर के अंदर को सा दिये थी, इससे पहले वो फिर से वार करता, अलेक्जा जंजीर को खीच कर तोड़ने म काम याप हो जाती है, वो फिर जंजीर से वंपायर की गले को जकर देती है, फिर वो दोसी साइट पर जाकर जंजीर को वाहन लपेट दीती है, जैसी जोड लगा कर खीचती है, वंपायर वही माना जाता है, पर यहाँ अब एनेक्जा की तविद भी खराब होनी लगती है, उसकी हालत मरनी वाली हो गई थी इसलिए कमांडर उसे अपना खुण निकाल कर पिलाता है जिसे वो ठीक हो गई और ऐसी इन दोनों की दोस्ती हो जाती है टेमपियर बिल्टें की चांद बिन किरते हुई आखिर कार गौरका की पास पहुंच जाता है उसे देखते ही गौरका कहता है आओ आओ लड़की मैं तुमारा ही इंतजार करना था और अब वो अपनी खतरनाप ताक्तों से टेमपियर पर हमला कर दीता है पहले उसी दूर उठा कर मारता है फिर पटक पटक की इधर उदर मारनी लगा उसे लड़ना तो दूर की बार टेमपियर तो अपना पचाव पे नहीं कर पा रहा था वो ठीक ही नहीं पाता हूँ पर अब यहां हमले को रोक कर गौरका कहता है कि तुम्हे मारने से पहले मैं तुम्हे किसी से मिलवाना चाहता हूँ और तब यहां वो देमपियर की दोस्त को लाता है जो भी अब विमपायर बन चुका था और अब वो गौरका की कंट्रोल में था इसलिए वो देमपियर पर हमला करवा देता है पिर जाहिर है डेमपियर का खून काफी ताकत पर था वो जैसे उसकी दोस्त को लगा वो भी जल कर मारा गया तब गौरका कहता है लोग एक दोस्त ने दूसरे को मार दिया तबी वो देमपियर पर भी हमला कर दीता है अपनी खतरनाक ताक्तों से जैसे उसकी जानी दी लगा पीछे कमांडर और अनेक्स आ जाती है तब गौरका कुछ देर के लिए डेमपियर को छूड़कर उन पर हमला करता है दूनर को अपनी ताक्तों से दिवार के साथ लगा देता है कहने लगा कि तुम भी अब अपनी दोस्त डेमपियर को अपनी आँखों के सामने मरता हुआ देखोगी गवाही भी दोगी किसने कितनी जिखों पुकार की पर विचारा मारा ही गया डेंपियर जो भी होश हो गया था उसे एक सपना आता है जिसमें वो उनी तीन ओर्टों को दिखता है जो उसकी पैदा होदी टाइम उसकी मौन की साथ थी वो डेंपियर को कहती है कि तुम अब जाकर अपनी डेड से मिलो यनि लौड ओफ दा नाइट से और अब जैसे डेंप अपनी टेड की सारी बाते सुनकर अचानक डेंपियर का दिल जो और से धड़कनी लगा जिसकी साथ युसके इंदर तापते बिया जाती है वो उठा और अब पूरे जनून की साथ गोर्गा से भीड जाता है वो उड़कर आया जोर से गोर्गा को मुक्का मारता है ऐसे कई सरे मुकों की वारिश वो गौर्गा पर कर दीता है जिससे अब यहाँ डैंपियर उस पर भारी पढ़नी लगा था जब कि गौर्गा कमजोर होना शुरू हो गया था क्योंकि डैंपियर अब अपनी असली फोम असली जलून में आ चुका होता है उसे इतना ताकतवर पाकर गौर्गा भी अपनी असली रूप में आ गया था जो वो त्पहानक ड्राउना था और अब दोनों ही एक दूसरे पर तोट पड़े इनकी जबर्दस लड़ाई चुड़ जाती है और उड़कर एक दूसरे पर हमले कर रहे थी पर अपने खून वाले हाथों से जैसे रैंपिर गौर्गा का गला पकड़ता है वो भी जलना शुरू हो गया तैंपिर अपने दोनों हाथों का इस्तामाल करनी लगा गौर्गा को जला कर मार देता है और वो धुआ बंद कर उड़ जाता है अब ये तीनों जैसे ही जाने लगी इनके सामने एक दर्वाजा खुल जाता है अंदर जब ये गए तो ये काफी पुराने वक्त का कमड़ा था जिसके अंदर डेंपिर के डेट की किताब पड़ी थी साथी वाँ उसकी डेट की तस्वीर भी बने होई थी यहाँ इनी पता चिला कि वो सिर्व एक गौरका नहीं था बलकि उस जैसे और भी कई सारी हैं टेंपिर कहता है कि कोई मसला नहीं अम मैं गौरका का दुश्मन बन चुका हूँ इससे दिए किसी भी गौरका को नहीं छोड़ूगा